टाइम्स के सभी दर्शकों का हमारे खास कार्यक्रम खबरों का पंचनामा में स्वागत है। आज का हमारा विषय है, क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी का रास्ता शाहीन बाग़ से होकर जाएगा? अब दिल्ली चुनाव में कुछ ही समय बचा है। ऐसी स्थिति में कौन सी पार्टी किस मुद्दे पर वोट पाएगी, यह कहना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। जहां शुरुआती दौर में चुनावी मुद्दा बिजली, पानी और महंगाई को लेकर शुरू हुआ था, वहीं वो अब धीरे-धीरे शाहीन बाग़ की ओर झुकता नजर आ रहा है। जहां भाजपा ने शाहीन बाग प्रोटेस्ट को राष्ट्रवाद से जोड़ दिया है, वहीं आम आदमी पार्टी का फ्री बिजली और फ्री पानी का स्लोगन कहीं बैकड्रॉप में तो नहीं चला गया है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। पहले हैं भाजपा के प्रवक्ता श्री यासिर जिलानी और nbt डिजिटल के एडिटर आलोक कुमार। जिलानी जी, मैं आपसे शुरू करना चाहूंगा, क्या यह बात सही है या आपको भी ऐसा लगता है कि दिल्ली की मुख्यमंत्री की कुर्सी का रास्ता शाहीन बाग़ से होकर जाएगा?
देखिए, मुझे आ, लगता है कि कोशिश करी गई आम आदमी पार्टी जो इस वक्त दिल्ली में सरकार में है, उसने प्रायोजित तौर पे एक ऐसा आ, माहौल बनाया जिसमें आम आदमी को सड़क पे लाके खड़ा कर दिया एक झूठ के बुनियाद पे। देखिए, सीएए को लेके ये मामला शुरू हुआ था, Jamia Milia इस्लामिया में पहला आंदोलन हुआ। उस आंदोलन के दो दिन के बाद अमानतुल्लाह खान जो आम आदमी पार्टी का एमएलए है और अभी का प्रत्याशी है और जिसपे अभी देशद्रोह के केस में जो जेल चला गया शर्जिल इमाम, इन दोनों की पहली वीडियो वहीं से शुरुआत होता है इस आंदोलन का। उन्होंने अपने वीडियो में कहा किस तरीके से एक ख़ास समुदाय को आ, टारगेट किया गया कि आपको बुर्का नहीं पहनने दिया जाएगा, आपको नमाज नहीं पढ़ने दिया जाएगा और आपको तरह तरह की उन्होंने भड़काने की कोशिश करी, लेकिन दिल्ली की जनता समझदार है।
लेकिन जिलानी जी, जो इसका पॉलिटिकल माइलेज है, जिस तरह से चुनावी रैलियों में, जिस तरह से आपके भाजपा के चुनाव प्रचार में शाहीन बाग़ को जिस तरह से प्रोजेक्ट किया जा रहा है, क्या आप लोग नहीं चाहते हैं कि दिल्ली की मुख्यमंत्री का जो चुनाव हो वो शाहीन बाग़ एक बड़ा मुद्दा उसमें हो?
जी। इसलिए देखिए, कौन लेके आया, यही मैं आपको बताना चाहता हूं। भाजपा ने तो शुरुआत नहीं करी, किसके लोग वहां बैठे हुए हैं, कौन किसका एमएलए वहां आंदोलन को खड़ा कर रहा है, ये दिल्ली की जनता देख रही। हमने अपने संकल्प पत्र में जो बातें रखी हैं वो हमने गरीब लोगों के लिए, हमने अगर दो रुपए के आटे आटा देने की बात कही है तो दिल्ली के उन लोगों के लिए जो वंचित रहे हैं पिछले चार साल नौ महीने में इस सरकार ने कुछ काम नहीं किया। आपने भी देखा तीन महीने में आके आपको बिजली भी फ्री देने की बात इन्होंने 200 यूनिट की कर दी, पानी फ्री दे रहे हैं और पता नहीं क्या क्या प्रलोभन इन्होंने दिया है पिछले तीन महीने के अंदर। क्या जनता समझ नहीं रही है कि आप पिछले चार साल नौ महीने में अपने किए हुए वादों में फेल साबित हुए हैं, तो आपके पास अब दूसरा रास्ता नहीं दिखाई दिया तो आपने शाहीन बाग़ खड़ा कर दिया। और फिर वो एक समुदाय विशेष को खुश करने के लिए, क्योंकि वो तुष्टीकरण का सबसे बड़ा उदाहरण वोट बैंक का समुदाय विशेष है उस इलाके में अक्सरियत में है, उनको खुश करने के लिए एक दूसरे जो बड़े समुदाय को जिस जो 80% से ज़्यादा इस दिल्ली में है उसको कटघरे में आप खड़ा करते हैं, क्योंकि आप उ, उस समुदाय के एक लड़के का इस्तेमाल वहां गोली चलाने के लिए करते हैं। तो आप किस आधार पे दिल्ली के जनता को चुनाव में किस मुद्दे पे आप लेके सामने आए? देखिए, हम लोगों ने बार बार कहा कि सीएए जिसका विरोध वो कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? सीएए से कौन सा मुसलमान इंपैक्ट और इफेक्ट में आएगा? सीएए में क्लियर कहा गया है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से जो प्रताड़ना और उत्पीड़न के शिकार लोग आएंगे उनको सिटीजनशिप दी जाएगी।
अच्छा,
आप बताइए मुसलमान कौन सा डिटेंशन सेंटर में चला जाएगा?
अच्छा, एक मिनट, एक मिनट जिलानी जी, आलोक, आप जैसे भारतीय राजनीति को बड़ा क्लोजली देखते हैं, एक मैं सवाल आपसे पूछना चाहूंगा। जिस तरह से अगर आप 19 के चुनाव की बात करें, चौकीदार चोर है का स्लोगन दिया गया, लेकिन bjp ने उसे जिस तरह से ट्विस्ट करके उसी को मुद्दा बना के उस पर बहुत जबरदस्त वोट को मोबिलाइज किया।
बिल्कुल दिया गया।
यह हो सकता है कि भाजपा, जिलानी जी जो कह रहे हैं कि जो शाहीन बाग़ है वो क्रिएट आम आदमी पार्टी ने किया, लेकिन क्या उसका चुनावी लाभ भाजपा नहीं ले रही है?
देखिए, यहाँ पे जो इन्होंने पहली बात कही, मुख्य मुद्दा इन्होंने बताया कि हमने गरीबों का बनाया है। अगर दो रुपए किलो आटा से भारतीय जनता पार्टी की दाल गलनी होती तो शाहीन बाग़ का मुद्दा मुख्य मुद्दा नहीं बनता।
हम्म
दो, कुछ 200-300 मीटर के दायरे में सिमटा हुआ एक आंदोलन आज एक राष्ट्रीय मुद्दा बना है, तो उसको उस उसको बनाने का श्रेय भारतीय जनता पार्टी को जाता है। रही बात कि इसका फायदा पार्टी उठा पाएगी कि नहीं, बिल्कुल उठा पाएगी। जो हवा दिख रही है, जो मौसम बदल रहा है दिल्ली का, वाकई मौसम भी बदल रहा है, उसके साथ चुनावी फिजा में भी जो बयार है वो थोड़े थोड़े से बदलाव दिखते हैं, क्योंकि इमोटिव इश्यूज पे जब भी आप जाएंगे, चाहे वो कोई चुनाव हो, तो जब जब पब्लिक जो वोटर है उसके इमोशन को आप हिट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं फर्क पड़ता है।
हम्म हाँ,
अब वो एथिकली कितना सही है कितना गलत है, इसकी जो नहीं होती,
इसकी विवेचना भारतीय राजनीति में अब करना तो जो है संभव ही नहीं रह गया है,
और क्योंकि माना भी जाता है कि राजनीति सत्ता पाने का एक जरिया है, तो सत्ता पाने के लिए अगर इसकी जरूरत पड़ी है तो शायद भारतीय जनता पार्टी इसे भुनाने जा रही है।
जरिया है। अच्छा जिलानी जी, एक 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 सवाल है, जब राजनीति में क्षेत्रीय दल और राष्ट्रीय दल जब आमने सामने होते हैं तो एक बहुत ट्रिकी चीज होती है। क्षेत्रीय दल क्षणिक लाभ के लिए या चुनाव में तुरंत जीत के लिए वो कुछ भी वादे कर देते हैं, किसी भी स्टेट में हो, कहीं भी हो। जैसे आम आदमी पार्टी ने कुछ भी फ्रीबीज सरकार जनता को देके वोट ले लिया। जो आपने वादे किए हैं, जो आपने कहा, तो भाजपा की सरकार बहुत सारे प्रदेशों में ऑलरेडी है, तो क्या यह रेप्लिकेट बाकी प्रदेशों में भी होगा कि यह सिर्फ आम आदमी पार्टी को काउंटर करने के लिए फ्रीबीज दिए जा रहे हैं?
जी नहीं नहीं, देखिए जो दिल्ली के जन जी मैं आप बिल्कुल आ, आपके परिवेश को मैं आपके सवाल के समझ रहा हूं, लेकिन आप देखिए जिस राज्य की जो ज़रूरत होती है, अगर यहाँ के संकल्प पत्र में धारा इक्यासी को पूर्णतः रूप से ख़त्म करने की बात कही गई है तो किसानों को पूर्ण रूप से फायदा देने की बात है, जो आम आदमी पार्टी नहीं कर पाई पिछले पाँच साल में।
देखिए, ये जो भाजपा राष्ट्रीय पार्टी है, भाजपा राष्ट्रीय पार्टी है,
आप बताइए कितने बड़े-बड़े वादे थे आम आदमी का था कि हम आपको वाईफाई देंगे।
लेकिन जिलानी जी, आटे की जरूरत तो पूरे पूरे देश में है ना, गेहूँ की तो रोटी की जरूरत तो सारे देश में सबकी कॉमन है ना।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल, जो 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 एक तरीके से सारे राज्यों पे इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत होगी, वो उसको जो हमारे केंद्रीय टीम है, जो हमारा नेतृत्व है, उसको सोच रहा होगा और उसी तरीके से राज्यों में काम किए जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं किया जा रहा है।
नहीं नहीं, ये फ्री ये मेरा थोड़ा सा यहाँ पे आपको मैं रोकना चाहूंगा कि ये फ्रीबीज की जो पॉलिटिक्स है उसमें शामिल होने की कोशिश भर है।
जी।
हाँ,
अंत्योदय योजना पहले से चल रही है, तीन रुपए किलो और पांच रुपए किलो गेहूं और चावल पहले से मिल रहे हैं।
पहले से मिल रहा है, लेकिन ये अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट जिस तरह से आम आदमी पार्टी को टक्कर देने के लिए,
ऐसा नहीं है कि कुछ नया होने वाला है। और, और bjp को ये पता है कि दिल्ली के ग्रामीण इलाकों से उनको वोट मिलने वाले हैं नहीं, तो वहां के लिए उन्होंने वो जुमला फेंका है कि दो रुपए किलो तुम तुम ले लो और जो शहरी वोट है, जो पढ़ा लिखा है, उसके दिमाग में शाहीन बाग़ डालो।
हाँ। हाँ, क्योंकि जो उसके लिए शाहीन बाग शाहीन बाग़ डाल दिया।
तो ये स्ट्रेटजी अपनाई है, मैं इसको अब ये माने या ना माने, लेकिन अंदर खाने से तो यही लगता है कि यही रणनीति अपनाई गई।
तो जिलानी जी, जिलानी जी,
नहीं, देखिए, माननीय पत्रकार महोदय हैं, अब इनके सवालों के जवाब में मैं तो कोई टिप्पणी करने की मेरी हैसियत नहीं बन रही है, लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बिल्कुल ये बात कहूँगा कि हमारी सरकार दिल्ली में बन रही है, उसकी बौखलाहट का नतीजा है कि इस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं।
नहीं नहीं,
जो आम आदमी पार्टी, देखिए यहाँ congress तो है नहीं, congress का बिल्कुल खेल ख़त्म है, congress एक तरीके से भी टीम की तरह काम कर रही है। और मुझे लगता है कि दिल्ली की जो जनता है ना, तमाम राज्यों से थोड़ा डिफरेंट सोचती है। उसने पाँच साल में इनको देखा है, इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था कि हम बंगला नहीं लेंगे, हम गाड़ी नहीं लेंगे, हमारा वीआईपी कल्चर नहीं होगा, वो सारे काम इन्होंने किए। आज तक वाईफाई मुझे तो नहीं दिखाई दे रहा है, सीसीटीवी इन्होंने पंद्रह लाख कहे थे, हमने बार-बार इनसे सवाल पूछा कि भाई साहब आप बताइए तो सही कहाँ लगे हुए हैं, वो तो दिखाई नहीं दे रहे, कुछ हजार इन्होंने लगाए जो कहा था।
जैसे आपने कहा कि जो भी आपने विकास की या आम आदमी पार्टी की विफलताएं बताई, लेकिन जब आप चुनावी रैली में
हम्म। जी।
बिल्कुल
जाते हैं तो
हम्म।
वहां ये दौर
आप शाहीन बाग़ कहते हैं, नजफगढ़ में वोट पड़ेगा, करंट शाहीन बाग़ में लगेगा।
इस हम्म। इसलिए कहते हैं, इसलिए कहते हैं
वहां पे ये नहीं कहा गया कि सीसीटीवी कैमरा कहाँ गया, वहां पे वाईफाई की बात नहीं करी गई, वहां पे बात करी गई।
श्रीमान जी, देखिए, इसलिए कहते हैं कि जब आप पूरे दिल्ली को और पूरे भारत को अनरेस्ट करने की एक सुनियोजित और संगठित तरीके से चाल चलेंगे, आपके लोग होंगे और आप ये चाहेंगे कि आप देखिए कल का जो इंसिडेंट है ये कोई छोटा मोटा इंसिडेंट नहीं है कि उस लड़के का पकड़ में आना, उसके बाद उसने उसने तमाम अपनी फोटो को डिलीट कर दिया था। वो तो स्मार्टफोन की वजह से दिल्ली पुलिस के जो ऑफिसर हैं उन्होंने वो फोटो निकाली जब संजय सिंह उनको पट्टा डाल के अपनी पार्टी में ला रहे हैं, उनका स्वागत कर रहे हैं, उसके बाद उसी लड़के को भेज के गोली चलाना, ये एक समुदाय से के सामने दूसरे समुदाय को खड़ा करके घृणा पैदा करना समाज में, समाज का जो ताना बाना है उसको तोड़ना, ये तो मुझे नहीं लगता है कि दिल्ली में एक्सेप्ट किया जाएगा। और बात सामने आ गई, अगर सवाल शाहीन बाग़ का बार बार लाया जाएगा तो पिछले बावन तिरपन दिन से शाहीन बाग़ में ही लोग बैठे हुए हैं, उनसे पूछिए, उनसे जी।
अच्छा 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 जिलानी जी, शाहीन बाग़ पे कोई एक्शन केंद्र सरकार क्यों नहीं ले? एक्शन का मेरा मतलब है कि कोई उस पर ऐसा कोई स्टेप क्यों नहीं लिया जा रहा है कि वहां से लोग हटें या उनको हटाया जाए, व्हाटएवर।
अच्छा देखिए, आपको दो इंसिडेंट और बता देता हूँ। दिल्ली में जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके मुखिया हैं यहाँ के एलजी। एलजी ने वहाँ की एक ग्रुप को बुलाया था जो अपने आप को आ, कहते हैं कि हम ही यहाँ के ऑर्गेनाइज़र हैं। उसमें वो एक दो दबंग दादी जो मशहूर हुई हैं उस आंदोलन से, वो भी गई थी। उन्होंने उनसे वायदा किया था कि जो बेसिक एमिनिटीज़ से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उनको हम वहाँ पे आने जाने देंगे, जैसे एंबुलेंस को आने देंगे, स्कूल बस को आने देंगे। उन्होंने जब वहाँ से मुलाकात हुई, वापस आए, उनसे ये कहा गया कि आपसे आगे भी बात होगी, संवाद कायम किया जाएगा।
हम्म।
लेकिन उन्होंने आके संवाद तोड़ दिया, क्योंकि आपको मैं बता दूं शाहीन बाग़ आंदोलन में जो पॉलिटिकल मास्टर हैं उनको अब मज़ा आने लगा है, उनको लगने लगा है कि ये वक्त सही है जो मौजूदा हुकूमत को हम टारगेट करके उन्हें हिलाने की कोशिश कर सकते हैं।
मेरे मेरे ख्याल से जिलानी जी जिलानी जी जिलानी जी मेरे ख्याल से भाजपा को भी मजा आ रहा होगा।
ये इम्पॉसिबल।
आलोक, मैं एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा, हाँ। क्या सरकार के किसी रिस्पॉन्सिबल व्यक्ति को वहां से डायलॉग स्थापित करना चाहिए था? और अगर वो गलत सोच रहे हैं तो उनको, वो भी हमारे अपने लोग हैं, क्या जो गलत सोच रहे हैं उनको समझा के या उनसे एक संवाद स्थापित करके एक इस डेडलॉक को डिफ्यूज करना चाहिए था?
देखिए, सबसे पहली बात अनुराग, यहाँ पे दिक्कत क्या है कि कोई भी पार्टी उसको ऑफिशियली ओन नहीं कर रही है। सबसे पहला वीडियो क्लिप आता है मनीष सिसोदिया का, जो कहते हैं कि 8 फरवरी के बाद चिंता मत करिए, अपने आप ही खत्म हो जाएगा।
हम्म।
और शुरू से arvind kejriwal ने गोल्डन साइलेंस का की नीति अपनाई थी।
हम्म।
उनका ये था कि हम कुछ नहीं बोलेंगे, ये congress और bjp वाले लड़ें। bjp को लगा कि अगर बोलेंगे नहीं तो कैसे मामला फंसेगा, तो फिर काउंटर नैरेटिव तैयार हुआ उनकी तरफ से।
हम्म। हाँ।
इतना एग्रेसिव था कि उसमें आपको कूदना पड़ा, चाहे वो बचाव के लिए आए या वैसे आए।
हाँ। मतलब आपकी स्थिति फंस गई है कि अब वो अब हाँ।
नहीं, और ऐसी फंसी है कि अब अब आपको भी लगता है कि हम जाएंगे तो फंसेंगे, bjp को तो लगता ही है कि अगर हमने वहां पुलिस कार्रवाई कर दी तो शायद इसका बहुत ही निगेटिव वाइब्स जाएंगे।
हम्म। शायद आप ये चाहता होगा कि भाजपा अगर कुछ कार्रवाई करे तो उसकी माइलेज ले,
करेक्ट, हाँ हाँ, तो अभी यही है कि दोनों तरफ से छीछा लेदर एक दूसरे पर छींटाकशी चलती रहे।
छींटाकशी।
और ये आप देखिए आठ एक, आठ के बाद और ग्यारह से पहले भी हो सकता है, ग्यारह के बाद भी हो सकता है, कभी भी खत्म हो जाएगा, उससे पहले नहीं।
तो इस समय आपको क्या लगता है ज्यादा लाभ इसका किसे हो रहा है, आपको या भाजपा को?
देखिए, congress को तो नहीं हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी
हाँ, वो तो पक्का। अच्छा, एक चीज मैं एक चीज मैं अपने दर्शकों के बीच में बताना चाहूंगा, हमने आपको, आपके नुमाइंदे को, रिप्रेजेंटेटिव को बुलाने की बहुत कोशिश करी, लेकिन उसमें हमें सफलता नहीं मिली। जिससे उनका भी पक्ष होता तो शायद वो उस पक्ष को ही अवॉइड करने के लिए वो नहीं आए हमारे पास।
हो सकता है।
लेकिन हाँ, तो जो प्री पोल सर्वे कुछ चैनलों के आए हैं, कुछ मीडिया हाउसेस के, और हम लोग खुद भी जब निकलते हैं बाहर और लोगों से बात करते हैं, तो ऐसा जरूर लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जो पहले बिल्कुल नकारी जा रही थी दिल्ली में, उसने वापसी की है, लेकिन सरकार बना लेगी इस पर अभी भी कोई ये कहने को तैयार नहीं है।
तो हाँ आलोक।
दो दिन।
एक चीज और भी बची है कि लास्ट के कुछ घंटों में कैसे चीजें शाहीन बाग के अराउंड पिरोई जाती हैं, उस पर भी डिपेंड करता है, वो दोनों तरफ से, वो आम आदमी की पार्टी की तरफ से भी
हाँ बिल्कुल।
जी।
और भाजपा की तरफ से। शायद क्या आप लोग congress को इस समय किसी फाइट में ले रहे हैं?
नहीं, congress तो बिल्कुल कहीं दिखाई भी नहीं दे रही है। अगर congress दिखती, अपनी बात रखती, ये तो लोकतंत्र का यही तो खूबसूरती है कि तमाम लोग अपनी बात को रखते हैं, लेकिन अभी तक उनके, मुझे लगता है कि जो बड़े लीडर हैं, एक आध रैली करी है तो वो अपने आप को मान चुके हैं कि हम बिल्कुल बैकफुट पे हैं। लड़ाई लड़ने की कोशिश arvind kejriwal कर रहे हैं, लेकिन झूठ का जो वो गुब्बारा था वो फटने जा रहा है। आठ तारीख को आप यकीन रखें, भारतीय जनता पार्टी बहुत आराम से सरकार बना रही है।
अच्छा जिलानी जी, एक चीज और, एक आरोप और लग रहा है, विपक्ष लगा रहा है, बजट में कुछ नहीं था, वो आई वॉश था, उसकी असफलता, आर्थिक मोर्चों पे असफलता, उसको कहीं ना कहीं छुपाने के लिए वो शाहीन बाग, उसको एक फ्रंट मिल गया है।
देखिए, ये तो बात मैं पहले से कह रहा हूँ कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा विहीन हो चुके हैं। अब आप देखिए कि राहुल गांधी साहब इसलिए बजट पे टिप्पणी करते हैं कि ढाई घंटे वित्त मंत्री साहिबा ने अपना भाषण दिया तो उन्होंने कहा कि कैसे इतनी देर तक, अब उनकी समझ को आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर एक मिनिस्टर ढाई घंटे खड़े होके अपने बजट को पेश करता है तो वो उस पर डिस्कस करते हैं, वो इस पर चर्चा नहीं करते हैं कि किसानों के लिए आप हर क्षेत्र में देख लीजिए, आप आप देखिए कि चाहे एजुकेशन का हो उसमें किस तरीके से बजट को बढ़ाया गया है, हेल्थ सेक्टर में बजट का क्या स्वरूप रहा है, तो आपको समझने की ज़रूरत है। आप अगर विपक्ष में बैठे हुए हैं तो आप ठीक है कि आप बिल्कुल नेगेटिव रहिए, लेकिन जो सरकार कोशिश कर रही है काम में, जिस तरह से वैश्विक मंदी इस वक्त पूरे दुनिया में है, उसका असर भी कहीं ना कहीं भारत के ऊपर है, उसके बाद भी भारत की सरकार इतनी मजबूती से सामने अपनी बातों को रख के अपने लोगों को कनेक्ट करने की कोशिश कर रही है, तो उनका दायित्व और कर्तव्य बनता है कि वो भी अच्छी बात करें, लेकिन वो अच्छी बात नहीं करेंगे।
अच्छा आलोक, अच्छा आलोक, एक मेरा सवाल है कि जो शाहीन बाग में प्रोटेस्टर्स बैठे हैं वो भी हमारे देश का ही हिस्सा है, वो हमारे ही भाई बहन हैं, लेकिन भाजपा ने इस चुनाव के पहले एक टर्न दिया, एक ट्विस्ट किया कि जो शाहीन बाग में बैठे हैं वो कहीं ना कहीं राष्ट्र विरोधी हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
क्या ये स्टैंड आपको सही लगता है?
उसके पीछे जो एक लॉजिक उनकी तरफ से तर्क ये है कि वो आम लोग हैं, वो उनको उसके पीछे कोई एक ताकत है जिसने उनको बरगलाया है और वो उसके कारण वहाँ बैठे हुए हैं।
बरगलाया जा रहा है। हम्म, हम्म।
अब उस, उनके पीछे जो कौन से फोर्सेस हैं, क्या वो अमानतुल्लाह हैं या कोई और हैं, इसकी तो जांच भी अभी नहीं थी। अगर और कोई मामला होता तो शायद दो दिन में आपको पता चलता, यहाँ वो वो भी शायद आपको चुनावी नतीजे आने के बाद ही पता चले।
हम्म। आठ के बाद ही पता चलेगा।
लेकिन वहाँ जो बैठे हुए लोग हैं, ऐसा नहीं है कि उन सारे लोगों को भारतीय जनता पार्टी भी कहती है कि ये सब राष्ट्र विरोधी हैं।
हम्म।
शाहीन बाग चूंकि एक सिंबल बन चुका है और वहां से जो ग्राफिटी या फिर आप जो दूसरे तरह के नारे, जो एक कट्टर पंथ, इस्लामिक कट्टरपंथ जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में होती है, उसमें इस्तेमाल होने वाले नारे, कुछ आईएसआईएस ने जो इस्तेमाल किए उस तरह के कैलिफेट के नारे, पूर्वोत्तर को अलग करो के नारे, तो वो जो उसके कारण जो छवि है वो वहाँ खराब हुई है।
हम्म। शब्दों का। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
और जो गांधीवादी प्रोटेस्ट कहते हैं, तो गांधी जी इस मामले में बड़े सतर्क रहते थे कि जब उनको लगता था कि आंदोलन का रुख अब गड़बड़ हो रहा है तो उसको वापस ले लो।
हम्म। हाँ, उग्र हो रहा है तो खत्म कर। हाँ।
अब कई लोग आप अगर जाएं सोशल मीडिया पे तो वो भी वही सलाह दे रहे हैं जो पहले शाहीन बाग के साथ थे कि यार आंदोलन वापस लेने की भी तो कोई तारीख होती है, उस पर भी तो सोचो।
हम्म। हाँ, हाँ।
ये ऐसे नहीं चल सकता कि आप एक सड़क बंद कर दें और जनता त्राहिमाम करती रहे, आपके खुद के बच्चे ना जाएं।
हाँ, हाँ।
का वो बेचारी
एक बच्चे की डेथ हो गई है।
चार महीने की।
हाँ।
डेथ हो गई और वो महिला वहां बैठी हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके कारण उसका घर उजड़ रहा हो या कुछ हो।
हम्म।
तो कोई ना कोई मोटिवेटिंग जो फोर्स है वहां जरूर ऐसा लगता है कि आखिर ऐसा कौन, ऐसी कौन सी चिंगारी है जिसके कारण वो वहां पे बैठे हैं। क्योंकि कानून तो बिल्कुल सीएए का ये जरूर कहता है कि ये इसमें नागरिकता दी जानी है, किसी के नागरिकता लेने का प्रावधान नहीं है।
हम्म। ली नहीं जाने। हाँ।
तो वो अपने हैं शाहीन बाग के प्रोटेस्टर्स, इसमें कोई दो राय नहीं। हाँ, उनको सिर्फ सही दिशा देने की जरूरत है।
मतलब हम लोग ये उम्मीद करें आठ तारीख या ग्यारह तारीख, इसके बाद काफी हद तक वहां पे सड़कें खुलनी शुरू हो जाएंगी।
नहीं, अगर देखिए मानवीय स्तर पे हम बात करें तो सड़कों को खोल देना चाहिए, इसलिए खोलना चाहिए कि वहाँ से आठ किलोमीटर आ, आ नहीं नहीं सुनिए, अगर हमने यही है, यही मैं सुनना चाह रहा था सवाल आपका कि अगर ज़रा सा भी सख्ती हमने कर दी तो ये तो ऐसा हंगामा करेंगे कि ऐसा लगेगा कि उनसे बड़ा कोई विक्टिम नहीं।
सर, पुलिस प्रशासन आपके पास है? हम्म, हम्म,
आप बताइए, अभी आ, इन्होंने एक चर्चा करी, जिस बच्ची की डेथ हुई है उसका उस उसका कौन कारण बन रहा है? ये वही लोग तो कारण बन रहे हैं जिन्होंने उनके दिमाग में ये डाला है कि सी ए से आप डिटेंशन सेंटर में चले जाएंगे, पाकिस्तान वापस भेज देंगे। हमारे लॉ मिनिस्टर ने भी कहा है कि हम बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उधर कौन बैठा हुआ? देखिए उधर जो लोग हैं वो तो आपको पता है कि वो जो पॉलिटिकल मास्टर हैं उनका तो सिर्फ मुद्दा है कि किसी भी तरीके से उनका जो वोट बैंक है वो कहीं भाजपा की तरफ तो नहीं चला जाएगा।
हम्म,
वो जो डर रहे हैं उस डर का कारण है आंदोलन नहीं खत्म हो रहा है। आप देखिए कि पहले तीन दिन पहले जो तमंचा लेके एक बंदा आम आदमी पार्टी का पहले दिन, जिस दिन हम लोगों ने तमाम मीडिया चैनल पे ये बात कही कि ये आम आदमी का था, फिर जब कपिल ने ये हरकत करी तब भी हमने कहा कि ये आम आदमी का वही साबित हो रहा है। तो आप देखिए कि कितने संगठित हैं ये लोग। आप ये समझने की कोशिश कीजिए, ये आप कैसे सरकार उसमें, सरकार अगर किसी तरह को आप आप ये मा, मान लीजिए कि ये चाहते हैं कि वहां पे पुलिस किसी तरह की कार्रवाई करे, उसके बाद ये कहें कि नहीं औरतों को औरतों के खिलाफ अत्याचार हो
अच्छा।
नहीं, अच्छा एक चीज बताइए, मैं समझना चाहता हूँ कि अगर वो आम आदमी पार्टी का है, जैसा आप बहुत जोर दे रहे हैं, हो सकता है, तो आम आदमी पार्टी को इससे कैसे फायदा होगा,
गया, बच्चों के, जी जी, अब आप देखिए, आपको मैं बताऊं,
ये जरा मैं
हाँ
वहां पे
समझना चाहता
हाँ।
वहां वहां पे सुन लीजिए, वहां पे आम आदमी पार्टी का जो इस वक्त का मौजूदा प्रत्याशी है उसकी ज़मीन खिसकती हुई दिखाई दे रही है। उसको लग रहा है congress भी वहां एक कैंडिडेट बहुत, सुन, हाँ ये आप एक एक सुन लीजिए, सुन लीजिए, आपको वहां पे congress भी एक कैंडिडेट है जो बेहद मजबूत तरीके से, और मुझे लगता है कि पहली बार वहां से भाजपा का खाता खुलने जा रहा है।
हूँ। नहीं, एक सीट के लिए आप इतना बड़ा रिस्क लेगी क्या?
ये मैं अभी आपको बताने बता के जा रहा हूँ, ग्यारह तारीख जी।
अच्छा, क्योंकि जिलानी जी, जिलानी जी एक चीज ना, एक बड़ी इसमें जो आलोक ने बात कही कि बड़ी बड़ी वाजिब सी बात है कि जहां सोशल मीडिया पे पब्लिक डोमेन में ऐसी फोटोग्राफ्स अवेलेबल हैं कि वो उसको अपनी पार्टी में निमंत्रण दे रहे हैं, ज्वाइन करा रहे हैं और उसी को भेजा गया,
हम्म। हम्म।
हाँ, ये
ये थोड़ा सा गले उतरना मुश्किल है। ऐसा वो भी राजनीति में है सर, वो भी राजनीति में है।
तो हाँ, नहीं नहीं, एक बिल्कुल राजनीति में है, लेकिन आप बताइए कि ये क्या कह रहे थे कि अगर ये जिस दिन ये लड़का जैसे ही इसका नाम सामने आया, तमाम मीडिया के चैनल्स तमाम जगहों से ये बात आई, ये भाजपा के लोग हैं। उससे पहले भी एक लड़का उसने गोली चलाई थी, उसको डायरेक्ट इन्होंने भाजपा से जोड़ दिया। तो इनकी राजनीति भी तो समझने की जरूरत है ना कि आप गए
अच्छा जिलानी जी, जिलानी जी आखिरी सवाल, वोट आपको क्या लगता है किस पे पड़ेगा, फ्री बिजली फ्री पानी पे या शाहीन बाग़ पे?
जी, आप वोट पड़ेगा, आप बिलीव करें, दिल्ली में भी जो ऐतिहासिक फैसले हुए हैं ट्रिपल तलाक के, 370 35 से, सुन लीजिए, ये आपको दिखाई नहीं दे रहा, ये जो हमारी
बट उसकी तो कोई बात ही नहीं हो रही है, बात तो दो ही चीज की हो रही है ना।
नहीं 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 नहीं
फौज है ना।
अरे बात
आप नहीं, वोट पड़ेगा केजरीवाल के परफॉर्मेंस को रिव्यू करते हुए और शाहीन बाग़ पे, दोनों पे।
जिलानी जी, आलोक जी, आप दोनों हमारे शो में आए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। खबरों के पंचनामा में आज सिर्फ इतना ही। अब हम मिलेंगे 11 के बाद और देखेंगे किन मुद्दे पे वोट पड़े और किन मुद्दे पे वोट नहीं पड़े। अगर आपके पास भी कोई ऐसा टॉपिक है जिस पे आपको लगता है चर्चा होनी चाहिए तो हमें ईमेल करें खबरों का पंचनामा एट जी मेल डॉट कॉम पे। नमस्कार।